तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। और कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो के साथ। और कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चली होगी। थंबनेल मेरे पीछे दिखाई दे रहा होगा आपको। हम आज किसके विषय में बात करने वाले हैं? दिल्ली सल्तनत के विषय में हम बात करने वाले हैं। इससे पहले वाली जो क्लास थी मैंने वो करा चुका हूं मैं। दिल्ली सल्तनत से पहले जो वंश भारत में आए थे, जो क्रम से वंश चले, कौन-कौन से वंश चल रहे थे, उनके विषय में हम पहले ही बात कर चुके हैं। पहले एक बार देख लेता हूँ कि दिल्ली सल्तनत की स्थापना किस तरीके से हुई, ठीक है, क्यों दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई, किस तरीके से दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई थी, कारण क्या था कि दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई, किस कारण दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई। देखिए <clears throat> एक व्यक्ति था जिसका नाम था मोहम्मद गौरी, ठीक है, मोहम्मद गौरी, ठीक है, मोहम्मद गौरी एक व्यक्ति का नाम था, नाम इसका मोहम्मद गौरी था। और इसकी मृत्यु जो होती है वो होती है 15 मार्च 1206 एडी में इसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। 15 मार्च 1206 में एडी में इसकी मृत्यु हो जाती है। इसकी मृत्यु के बाद इसके जो तीन गुलाम होते हैं, उन तीन गुलामों की बात करें तो गुलाम होते हैं इसके तीन, कितने होते हैं? तीन। मृत्यु के बाद इसके तीन गुलाम होते हैं। एक का नाम होता है कुतुबुद्दीन ऐबक। क्या होता है? कुतुबुद्दीन ऐबक। एक गुलाम इसका जिसका नाम होता है कुतुबुद्दीन ऐबक, ये आप भी बताएंगे, देखिए क्या बात थी। एक गुलाम इसका कुतुबुद्दीन ऐबक होता है। एक गुलाम इसका जो होता है उसका नाम होता है ताजुद्दीन यल्दौज, ताजुद्दीन यल्दौज। और एक जो गुलाम होता है इसका, इसका नाम होता है नासिरुद्दीन क्वाचा। क्या होता है जी? नासिरुद्दीन, नासिरुद्दीन क्वाचा इसका नाम होता है, ठीक है, नासिरुद्दीन क्वाचा। तीन ये इसके गुलाम होते हैं, एक होता है ताजुद्दीन यल्दौज, एक होता है नासिरुद्दीन क्वाचा, एक होता है कुतुबुद्दीन ऐबक। ये तीन इसके प्रमुख गुलाम होते हैं मोहम्मद गोरी के। जब मोहम्मद गोरी की मृत्यु हो जाती है, क्योंकि इसकी हत्या कर दी जाती है 15 मार्च 1206 एडी में इसकी हत्या कर दी जाती है, तो इसके बाद इसके जो तीनों गुलाम होते हैं ये इसके जीते हुए क्षेत्रों का आपस में बांट लेते हैं, <clears throat> जिनमें से सिंध और मुल्तान जो हैं वो इन दोनों के कब्जे में चले जाते हैं। क्योंकि सिंध की अगर बात करें तो मैं थोड़ा सा एक मैप बना देता हूं आपको, आप थोड़ा सा देखते रहिए मैप, ठीक है।
ठीक है, ये भारत का नक्शा है, आपने देखा, आपको पता ही होगा। ठीक है, तो इसमें क्या था कि यहाँ से देखिए जो गुजरात वाला क्षेत्र था, यहीं पे तो थी दिल्ली सल्तनत, यहाँ पे तो दिल्ली, ये जो था आपका ये दिल्ली सल्तनत था। क्या था जी? दिल्ली सल्तनत था ये। ठीक है, ये जो था ये दिल्ली सल्तनत था, यहाँ पर था दिल्ली। ठीक है, ये दिल्ली था। और इसके ये जो पूरा क्षेत्र था, ये जो अफगानिस्तान वाला क्षेत्र, सॉरी पाकिस्तान वाला क्षेत्र लगता है, ये था पूरा सिंध। ये क्या था? सिंध। और इसके ऊपर जस्ट था मुल्तान, और मुल्तान और गजनी वाला जो क्षेत्र था, इन दोनों ही क्षेत्रों पर, यानी सिंध वाले क्षेत्र पर और मुल्तान वाले क्षेत्र पर, जो मुल्तान वाला क्षेत्र था, इन दोनों ही क्षेत्रों पर इन दोनों का अधिकार हो जाता है, यानी ताजुद्दीन यिल्दिज़ और कुतुब नासिरुद्दीन कुबाचा, इन दोनों का अधिकार हो जाता है इस क्षेत्र पे। तब इसके पास ऑप्शन में कुछ बचता नहीं है कुतुबुद्दीन ऐबक के में, इसके अधिकार क्षेत्र में भारत के जीते हुए क्षेत्र आते हैं। ठीक है, यानी कुतुबुद्दीन के अधिकार क्षेत्र की बात करें तो कुतुबुद्दीन का जो अधिकार क्षेत्र होता है उस समय भारत के जीते हुए क्षेत्र इसके अधिकार क्षेत्र में आते हैं, यानी भारत, उत्तर भारत कौन सा था जी? उत्तर भारत। ठीक है, उत्तर उत्तर भारत, उत्तर भारत में पूर्वी भारत। ठीक है, पूर्वी भारत यानी बंगाल तक का जो क्षेत्र था, पूर्वी भारत यानी बंगाल। तो इस यहाँ तक का जो क्षेत्र था पूरे का पूरा पूरी तरीके से कुतुबुद्दीन ऐबक के अधिकार क्षेत्र में आ जाता है और भारत में रह करके कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा एक स्थापना की जाती है जिसे हम कहते हैं दिल्ली सल्तनत। तो दिल्ली सल्तनत की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा की जाती है। ठीक है, याद रखना, दिल्ली सल्तनत की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा की जाती है। चलिए आइए जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में और दिल्ली सल्तनत के बारे में। ठीक है, दिल्ली सल्तनत देखिए, दिल्ली सल्तनत के शासनकाल की बात करें, पहले तो इसके संस्थापक की हम बात करते हैं। तो देखिए, दिल्ली सल्तनत की स्थापना 1206 एडी में होती है। कब होती है? 1206 एडी में। किसके द्वारा की जाती है? 1206 एडी में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसकी स्थापना की जाती है। कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा दिल्ली सल्तनत की स्थापना की जाती है 1206 एडी में। कब जी? 1206 एडी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना की जाती है। अभी मैंने बताया भी था, क्योंकि कारण ऐसे होते हैं, कुछ परिस्थितियां ऐसी होती हैं, क्योंकि जब मोहम्मद मोहम्मद गोरी की मृत्यु होती है तो मोहम्मद गोरी की मृत्यु के बाद इसके जो गुलाम होते हैं आपस में इस पूरे क्षेत्र को बांट लेते हैं। जो मोहम्मद गोरी के अधिकार क्षेत्र में था उन क्षेत्रों को ये तीनों आपस में बांट लेते हैं। आपस में बांटने के बाद ताजुद्दीन यलजोज और नासिरुद्दीन क्वाचा ये सिंध और मुल्तान वाले क्षेत्र को ले लेते हैं, गजनी वाले क्षेत्र को ले लेते हैं। बस्ता कुतुबुद्दीन ऐबक ही है, कुतुबुद्दीन ऐबक को भारत का संपूर्ण क्षेत्र आ जाता है जो इसके अधिकार क्षेत्र में आता है और यहीं पर ही स्थापना होती है दिल्ली सल्तनत की। तो कुतुबुद्दीन ऐबक को दिल्ली का दिल्ली का संस्थापक कहते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक को, ठीक है, ऐबक को दिल्ली सल्तनत का संस्थापक कहते हैं, प्रथम संस्थापक दिल्ली संस्था दिल्ली सल्तनत का दिल्ली सल्तनत का संस्थापक कहा जाता है किसको? कुतुबुद्दीन ऐबक को। ठीक है जी, कुतुबुद्दीन ऐबक को दिल्ली सल्तनत का संस्थापक भी कहा जाता है। इसी ने बारह सौ छह एडी में दिल्ली को दिल्ली भारत में दिल्ली सल्तनत की स्थापना की। शासनकाल की बात करें तो बारह सौ छह एडी से लेकर के पंद्रह छब्बीस ईस्वी तक इसका इसका स्थापना काल होता है, यानी स्थापना इसकी बारह सौ छह में होती है और समाप्ति इसकी पंद्रह सौ छह ईस्वी तक होती है। यानी जब उस समय भारत में लोदी वंश का शासन था, ठीक है, जब इसकी समाप्ति होती है तो लोदी वंश का शासन था और उस समय जो शासक था इसका नाम था इब्राहिम लोधी। ठीक है, अभी हम पढ़ेंगे आगे इब्राहिम लोधी को, एक एक चीज़ों को हम पढ़ते चलेंगे। इब्राहिम लोधी इब्राहिम लोधी का उस समय शासन होता है। इब्राहिम लोधी और बाबर के मध्य पंद्रह सौ छह में एक युद्ध होता है जिसे हम पानीपत का युद्ध कहते हैं। बाबर व इब्राहिम लोधी के मध्य युद्ध होता है पंद्रह पंद्रह छब्बीस एडी में, और इस युद्ध में बाबर की जीत होती है और इब्राहिम लोधी की हार होती है और इस तरीके से दिल्ली सल्तनत पूरी तरीके से समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो याद रखना बारह सौ छह एडी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई थी और इस यह दिल्ली सल्तनत पंद्रह सौ छब्बीस एडी तक चला। ठीक है, आगे देखिए, उत्तरी भारत में तुर्कों को तुर्कों के सैनिक अभियानों का प्रत्यक्ष परिणाम, प्रत्यक्ष परिणाम मतलब डायरेक्ट परिणाम था दिल्ली सल्तनत। कौन आए थे? तुर्क आए थे। ठीक है, तुर्क आए थे। तो तुर्कों के बार बार सैनिक अभियान के कारण अभियानों के कारण परिणाम था दिल्ली सल्तनत, जो लगभग दो शताब्दियों यानी दो शताब्दी यानी कम से कम 200 सालों से ज़्यादा चला, ग्यारहवीं शताब्दी और तेरहवीं शताब्दी। ग्यारहवीं शताब्दी से लेकर के तेरहवीं शताब्दी तक के मध्य दो चरणों में इसे काल संपन्न हुआ था। प्रथम जो चरण चला था वो गजनवी के द्वारा 1000 से लेकर के 1027 एडी तक चला और दूसरा चरण की बात करें तो मोहम्मद गोरी के द्वारा ग्यारह सौ चौहत्तर से लेकर के बारह सौ छह एडी तक ये शासनकाल चलता है दिल्ली सल्तनत का। ठीक है, क्योंकि इसके बारे में हम पढ़ ही चुके हैं कि किस प्रकार से महमूद गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किए थे। ठीक है, भारत पर किस तरीके से सत्रह बार आक्रमण किए थे किसने? महमूद गजनवी ने। तो किस तरीके से महमूद गजनवी भारत पर सत्रह आक्रमण करता है, दो चरणों में शासनकाल चलता है पूरी तरीके से। कितने चरणों में? दो चरणों में चलता है। पहला चरण जो चला था इसका, वो चला था कब? तो पहला चरण जो होता है वो प्रथम चरण, यहाँ की बात करें, प्रथम चरण जो चला था वो गजनवी द्वारा चला था 1000 से लेकर के 1027 एडी। मैंने बताया था कि 1000 एडी में मोहम्मद गोरी ने सबसे, महमूद गजनवी ने सबसे पहले, ठीक है, हिंदू शाही वंश के साथ, हिंदू शाही, ठीक है, हिंदू शाही शासक, हिंदू शाही शासक, ठीक है, नहीं दिख रहा होगा, मैं दूसरा कलर चेंज कर देता हूँ। तो हिंदू शाही शासक, ठीक है, जयपाल के विरुद्ध अभियान किया, जयपाल के विरुद्ध अभियान किया था, जयपाल के विरुद्ध। तो हिंदू शाही शासक जयपाल के विरुद्ध इसने अभियान किया और 1001 एडी में सबसे पहले इसके आक्रमण का सामना करने वाला जो व्यक्ति था उसका नाम था जयपाल, ठीक है। अभी आगे ये पढ़ चुके हैं हम, कर चुके हैं। जयपाल के बाद फिर और भी और भी आक्रमण करता है, फिर 1001 एडी से दो में आता है, माफ़ कीजिए थोड़ा सा, दो में आता है, तीन में आता है, चार में नहीं आता है, पाँच में आता है, पाँच के बाद छः, सात, लगातार कंटिन्यू फिर आक्रमण से करता है और भारत पर लगभग सत्रह आक्रमण करता है। कितने आक्रमण करता है? सत्रह आक्रमण, ठीक है। भारत पर सत्रह आक्रमण किए थे और इसका एक ही उद्देश्य था, केवल यहाँ से धन संपत्ति लूटना। कितने जी? सत्रह बार आक्रमण करता है और आक्रमण किए थे इसने सत्रह बार, और इसका केवल एक ही काम था कि भारत की धन संपदा को लूटना। 1025 एडी में ये आक्रमण करता है किस पर? सोमनाथ के मंदिर पर आक्रमण करता है और उस समय वहाँ का शासक होता है भीम। भीम भीम इसका सामना नहीं कर पाता है, वहाँ से डर करके भाग जाता है और उसके बाद ये खूब लूटपाट मचा है मचाता है सोमनाथ के मंदिर की, ठीक है। शिव से संबंधित वो मंदिर था, सोमनाथ का मंदिर, शिव भगवान की उसमें पूजा होती थी, तो याद रखना गुजरात में पड़ता है, ठीक है, गुजरात में सोमनाथ का मंदिर। इस मंदिर को लूटा था 1025 एडी में। जब ये लूट कर जा रहा था तो उस समय जो जाट जाति होती है, जाट जाति ने इसको इसको आ, इसको परेशान किया था उस समय, क्योंकि ये सीमावर्ती क्षेत्रों से होकर जा रहे थे, तो उसी समय वहाँ पर एक जाट जाति रहती थी, उन्होंने इसका डटकर सामना किया और उसके बाद 1027 एडी में फिर से वापस आता है इसी जाट जाति को, जाटों और खोखरों को सबक सिखाने के लिए महमूद गजनवी। तो ये पहला चरण होता है। दूसरा चरण की बात करें तो मोहम्मद गोरी के द्वारा ग्यारह सौ अठहत्तर एडी में, ग्यारह सौ चौहत्तर एडी से बारह सौ छः एडी तक इसका दूसरा चरण होता है। दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत बारह सौ छः ईस्वी में, बारह सौ छः ईस्वी से लेकर के पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक लगभग पाँच वंशों ने तीन सौ बीस वर्षों तक शासन किया। शुरुआत मैंने बताया था कि कहाँ से होती है, तो 320 वर्ष तो केवल और केवल वहाँ से माने जाते हैं जहाँ से दिल्ली सल्तनत की स्थापना होती है, लेकिन उससे पहले तुर्क भारत में आ चुके थे। गजनी, महमूद गजनी, गजनबी, गजनी आए, तुर्क आए फिर, ठीक है, पहले उससे पहले अरब आते हैं।
उसके बाद देखिए ये जो ग्यारह सौ चौहत्तर सौ था, इन्होंने इसने फिर ग्यारह सौ अठहत्तर एडी में एक अभियान किया था गुजरात में जाकर के। चालुक्य वंश के शासकों से ये अभियान करता है। चालुक्य वंश का शासक था पुलकेशिन, ठीक है, पुलकेशी चालुक्य वंश का शासक था, सॉरी मूलराज था इसका नाम, मूलराज द्वितीय। मूलराज द्वितीय का भाई था भीम, तो भीम था और इस भीम ने इसको कायद्रा नामक स्थान पर, ठीक है, पराजित किया था। उस तो भारत में इसकी ये पहली हार थी। उसके बाद ये तीन युद्ध और लड़ता है। एक ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ता है, ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का पहला युद्ध होता है जो पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के मध्य होता है। इस युद्ध में मोहम्मद गोरी की हार होती है और पृथ्वीराज चौहान जी की जीत होती है। उसके बाद एक युद्ध और होता है ग्यारह सौ ग्यारह सौ बानवे एडी, ये भी तराइन का युद्ध होता है, तराइन का दूसरा युद्ध होता है। इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान जी हार जाते हैं, मोहम्मद गोरी की हार होती है, सॉरी जीत होती है और पृथ्वीराज चौहान की हार होती है और इस तरह के पृथ्वीराज चौहान को मार दिया जाता है। अलग अलग इतिहासकार अलग अलग मत देते हैं। कुछ लोग मानते हैं कि पृथ्वीराज चौहान को गजनी ले जाया गया था, वहाँ पर कुछ दिन शासक बना के रखा, लेकिन उन्होंने विद्रोह कर दिया था, तो उसके बाद मोहम्मद गोरी ने इनको मार दिया। कुछ लोग ये भी मानते हैं कि इनको पकड़ करके गजनी लेकर गए थे। तो एक कहानी आपने सुनी होगी कि शब्दवेदी बाण चलाना जानते थे उस समय, और ये बहुत ऊंचे सिंहासन पर महमूद गजनवी बैठा होता है और पृथ्वीराज चौहान का जो दरबारी कवि होता है चंद्रबरदार रासो, वो इनको एक कहानी के माध्यम से इनको बताते हैं, एक इसे एक श्लोक एक पंक्ति के माध्यम से इसे कहते हैं कि एक ऊंचाई पर एक शासक खड़ा है और तीर चला दो, और ये इनकी आंखें फोड़ दी फोड़ दी जाती हैं उस समय पृथ्वीराज चौहान की मोहम्मद गोरी के सैनिकों के द्वारा उनकी आंखों को फोड़ दिया जाता है। वो बिना देखे शब्दविधि बाण चलाते हैं। महमूद गजनवी मोहम्मद गोरी ऊपर बैठा होता है सिंहासन पे और सीधा उसके यहाँ पर तीर लगता है और उसकी मृत्यु हो जाती है। सब इतिहासकार अलग अलग मत देते हैं, कोई ये मानते हैं, कोई कहते हैं कि इसको शासक बना कर रखा था, कुछ ये मानते हैं कि इसको इनको पृथ्वीराज चौहान को हरियाणा में सिरसा में ही मार दिया गया था, इसका इनका पीछा किया था उस समय कुतुबुद्दीन ऐबक ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इनको पकड़ के मार दिया था। ठीक है, तो सबके अलग अलग मत हैं। उसके बाद फिर यहाँ पर मोहम्मद गोरी और जयचंद के मध्य एक युद्ध होता है ग्यारह सौ चौरानवे एडी में। मैंने बताया भी था कि ग्यारह सौ चौरानवे एडी में एक युद्ध होता है जिसे हम चंदावर के युद्ध के नाम से जानते हैं। इस युद्ध में जयचंद की हार होती है। ये वही जयचंद था जिसने सहायता करी थी तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ। तो पृथ्वीराज चौहान और चंदावर का यानी जयचंद था, ठीक है, जयचंद जो था, ठीक है, गहड़वाल वंश का शासक जयचंद था। तो जयचंद ने जयचंद जो था, इस जयचंद ने सहायता करी थी मोहम्मद गोरी की पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ। कारण भी था उसका कि जयचंद की जो पुत्री थी संयोगिता, ठीक है, उससे प्रेम संबंध थे पृथ्वीराज चौहान जी के, और इसी का बदला लेने के लिए इसने सहायता करी थी उनकी। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं कौन कौन से वंश थे, क्रम से कौन कौन से वंश आते हैं, कौन कौन से शासक आते हैं। एक बार आपको दिखा देता हूँ। देखिए, पहला था गुलाम वंश या ममलूक वंश भी इसे कहते हैं। तो पांच वंश क्रम से आते हैं। पहला गुलाम वंश आता है, इसे गुलाम वंश या ममलूक वंश कहते हैं। ठीक है, गुलाम वंश या ममलूक वंश कहते हैं।
ममलूक वंश समय अवधि थी इसकी 1206 से लेकर के 1290 एडी, और इसमें क्रम से शासक आते हैं। तो पहला जो शासक आता है इसका नाम होता है कुतुबुद्दीन ऐबक। पहला शासक कुतुबुद्दीन ऐबक ही आता है, याद रखना कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। और इसका शासन शासनकाल कितने समय तक चलता है? 1206 से लेकर के 1210 एडी तक इसका शासनकाल चलता है। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद कुछ समय के लिए आराम शाह आता है, ठीक है। इसे आराम बहुत पसंद था तो इसलिए बाद में इसको आराम ही दे दिया जाता है, आराम शाह, ठीक है, आराम शाह। उसके बाद आराम शाह आता है, आराम शाह, ठीक है। न्यू समझ लीजिए दिल्ली सल्तनत यहाँ से स्थापना, दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हो चुकी है। और जो बच्चे हमसे नहीं जुड़ रहे हैं वो जुड़ जाइए, क्योंकि दिल्ली सल्तनत बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। दिल्ली सल्तनत को लेकर के तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, जिससे कि आपकी तैयारी और ज़्यादा बेहतर हो जाए, ठीक है। <clears throat> और आप अपने जो डाउट है जो भी है वो कमेंट करके हमें बताते रहें, निश्चित ही आपके कमेंटों का आंसर दिया जाएगा। लाइव क्लास से हमारे साथ जुड़ जाइए। जो लाइव क्लास है, लाइव क्लास हमारी आठ बजे होती है, आठ ए एम पर हमारी लाइव क्लास होती है, जिसमें जीएस का प्रैक्टिस सेट चल रहा है, जीएस प्रैक्टिस सेट, ठीक है, GS practice set, GS practice set जो हमारा चल रहा है, जीएस प्रैक्टिस सेट आठ ए एम पे जीएस का प्रैक्टिस सेट चल रहा है, जिसमें से पंद्रह क्वेश्चन पर डे कराए जा रहे हैं। तो याद रखना पंद्रह क्वेश्चन पर डे कराए जा रहे हैं, पंद्रह क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद नाइन नाइन ए एम पर ही मैथ की क्लास साढ़े साढ़े नौ बजे यानी नौ तीस पर, नौ नाइन थर्टी पर मैथ की क्लास होती है। ये भी आपके लाइव चल रही है, ठीक है। ये भी लाइव क्लास की जाती है मैथ वाले सर के द्वारा, अनिल सर के द्वारा इसको कंप्लीट कराया जाता है। ये भी प्रैक्टिस सेट चल रहा है, तो यहाँ पे आप हमारी क्लासों को ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव क्लास है हमारी। दिल्ली पुलिस को लेकर के टारगेट किया गया है, दिल्ली पुलिस, क्योंकि सफलता आपको पानी है तो आपको देखिए बहुत सारी मेहनत करनी होगी। अभी आप सोच रहे होंगे कि हमारी इतनी मेहनत बहुत है, काफ़ी है, लेकिन ये मेहनत आपके लिए काफ़ी नहीं है, वो हमें पता है। क्योंकि कुछ बच्चे ऐसा होता है कि आज क्लास यहाँ करी, कल क्लास वहाँ करी। देखिए आप किसी भी चैनल से जुड़िए, लेकिन एक चैनल से आप जुड़ जाइए, किसी भी चैनल से जुड़ जाइए। मैं नहीं कह रहा कि इसी चैनल से आप जुड़िए, आप किसी भी चैनल से जुड़िए, लेकिन आप मन से जुड़िए, दिल से जुड़िए। आप तैयारी कर रहे हैं तो दिल से करिए। देखिए आपके माता पिता आप पे भरोसा कर रहे हैं तो उनकी उनके भरोसे का आप नहीं तोड़िए, ठीक है। चलिए तो हम हमारे टेक्निकल असिस्टेंट सभी टीम, हमारी जो एक पूरी टीम है आपके आपकी सफलता के लिए निरंतर प्रयास कर रही है। हमारे टेक्निकल मेंबर हैं वो भी काफ़ी मेहनत करते हैं आपको, ठीक है, वीडियो पहुंचाने के लिए वो भी बहुत सारी मेहनत करते हैं। यहाँ पे बैठ करके बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं, ठीक है। और आपके कमेंटों का आंसर भी हमारे टेक्निकल मेंबर ही देते हैं। उनका नाम अंकित है, अंकित सर हैं उनका नाम, ठीक है। और आने वाले समय में वो आपको कंप्यूटर पढ़ाएंगे, आप ध्यान रखना। चलिए ठीक है, तो उनके साथ भी आप जुड़िए, जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। अभी टीम बड़ी होने वाली है, अभी हम आपको दो ही दिखाई दे रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में आपको तीन टीचर, चार टीचर और दिखाई देंगे। अभी जल्दी ही आपको वो टीचर भी दिखाई दे जाएंगे, ठीक है। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए। हिंदी की क्लास भी होंगी, जल्दी होंगी।
जरूर आएंगी, हिंदी की क्लास आएंगी, जरूर आएंगी, आप बस जुड़े रहिए। इंग्लिश की क्लास भी होंगी, जरूर होंगी, ठीक है। मैथ की क्लास चली रही है और इसी के साथ साथ आपके करंट अफेयर की क्लास भी होंगी, ठीक है। चलिए, तो ये हमारी क्लासेस चल रही हैं, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए। <clears throat> आराम सा आता, दूसरा शासक आराम सा आता, इसको आराम बहुत पसंद था तो इसलिए इसको आराम दे दिया जाता है, बाद में इसको हटा दिया जाता है, ज़्यादा समय तक शासक नहीं बनता। तीसरे नंबर का शासक आता है, इसका नाम होता है, तीसरे नंबर का जो शासक होता है, इसके नाम की बात करें, जो तीसरे नंबर का शासक होता है, नाम होता है इसका इल्तुतमिश। क्या होता है जी? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश इसका नाम होता है, ठीक है, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश इसका नाम होता है। और ये शासक बनता है अगला इल्तुतमिश। इल्तुतमिश देखिए कलर दिख रहा है क्या, ब्लू कलर, ठीक है, चलिए दिख रहा है। तो इल्तुतमिश अगला शासक बनता है, बारह सौ बारह सौ ग्यारह से लेकर से बारह सौ छत्तीस एडी तक इसका शासनकाल रहता है। अगला शासक आता है इसमें नंबर चार रुकनुद्दीन फिरोज शाह। रुकनुद्दीन, ठीक है, रुकनुद्दीन फिरोज शाह शासक बनता है। ये इसका भाई होता है, ठीक है, इसका बेटा होता है इल्तुतमिश का। और उसके बाद नंबर पाँच पे जो आती है एक महिला सुल्तान आती है, रजिया सुल्ताना, ठीक है, रजिया सुल्ताना अगली शासक बनती है। दिल्ली सल्तनत की अगली शासक जो बनती है रजिया सुल्ताना बनती है। और ये पहली महिला शासक होती है, दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासक और भारतीय इतिहास की पहली महिला मुस्लिम शासक। भारत के इतिहास की पहली महिला शासक नहीं, मुस्लिम महिला शासक रजिया सुल्ताना होती है। और ये दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासक होती है रजिया सुल्ताना, और एकमात्र महिला शासिका रजिया सुल्ताना होती है। इसके अलावा कोई रजिया, कोई आगे दिल्ली सल्तनत पर बैठता ही नहीं है, आगे तक भी नहीं बनता, कोई भी शासक नहीं बनता, ध्यान रखना, ठीक है, महिला। लेकिन इनसे पहले एक व्यक्ति, एक महिला का आप नाम याद कर लिए, रुद्रम्मा देवी। क्या नाम था? रुद्रम्मा देवी। रुद्रम्मा देवी ये भारतीय इतिहास की पहली महिला शासिका थी, याद रखना। और आपने चेर वंश सुना होगा, चोल चेर पांड्य, तो इनमें चेर वंश जो होता है पूरी तरीके से महिलाओं के अधिकार क्षेत्र में होता है, तो याद रखना। तो रुद्रम्मा देवी भारतीय इतिहास की पहली महिला शासिका थी, लेकिन दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासिका नाम होता है इनका रजिया सुल्ताना। चलिए, इसके बाद रजिया सुल्ताना शासक बनती हैं। इसके बाद बहराम शाह आता है, ठीक है, बहराम शाह अगला शासक बनता है, छठा बहराम शाह, ठीक है। अभी हम बात कर रहे हैं केवल इनकी, केवल एक चलेंगे आगे बहराम शाह। एक एक शासक के बारे में आपको मैं डिटेल में कराऊंगा, एक एक शासक के बारे में आपको मैं पूरी तरीके से बताऊंगा कि कौन सा शासक कब आया था। बहराम शाह के बाद मसूद शाह आता है। कौन आता है? मसूद शाह। तो बहराम शाह के बाद मसूद शाह आता है, ठीक है, नाम होता है इसका मसूद शाह, ठीक है, मसूद शाह आता है, ज़्यादा समय तक होता नहीं है मसूद शाह। मसूद शाह के बाद, ठीक है, एक नाम होता है इसका, आ, इसका नाम होता है, अगला जो शासक आता है नासिरुद्दीन, ठीक है, अगला शासक आता है नासिरुद्दीन महमूद आता है। अगला शासक नंबर आठ पे जो आता है, नाम होता है इसका नासिरुद्दीन, ठीक है, नासिरुद्दीन, नासिरुद्दीन महमूद, ठीक है। उसके बाद नासिरुद्दीन महमूद जो है दादा दामाद बनता है बलबन का, तो इसके बाद बलबन आता है, ठीक है। नंबर नौ पे बलबन आता है, ठीक है। बलबन, बलबन क्या है, बड़े कूटनीति से अपनी पुत्री का विवाह इसके साथ कर देता है, नासिरुद्दीन महमूद के साथ कर देता है। और नासिरुद्दीन महमूद पूरी तरीके से अपने पूरे अधिकार, संपूर्ण अधिकार दिल्ली सल्तनत के बलबन के हाथ में दे देता है। फिर बलबन ही यहाँ से शासन चलाता है। बलबन के बाद एक व्यक्ति आता है जिसका नाम होता है केकुबाद, कुछ समय के लिए शासक बनता है केकुबाद, ठीक है, केकुबाद, केकुबाद। और केकुबाद के बाद जो अगला शासक आता है नंबर ग्यारह पे, उसका नाम होता है क्यूमर्स, क्यूमर्स, ठीक है। तो ये दिल्ली, ये जो होता है ममलूक वंश या गुलाम वंश का अंतिम शासक होता है ग्यारहवें नंबर का, इसका नाम होता है क्यूमर्स, ठीक है। क्यूमर्स, क्यूमर्स से पहले केकुबाद, केकुबाद से पहले बलबन, बलबन से पहले नासिरुद्दीन महमूद, महमूद से पहले मसूद शाह, बहराम शाह, रजा सुल्तान, रुकनुद्दीन फिरोज शाह, इल्तुतमिश, आराम शाह, ठीक है, एक कुतुबुद्दीन ऐबक। ये दिल्ली सल्तनत में जो गुलाम वंश पहला आता है उसके प्रमुख शासक होते हैं, क्रम से शासक होते हैं। एक एक को याद रख लीजिए, एक एक के बारे में मैं डिटेल में कराऊंगा, क्लास आगे नेक्स्ट मेरी डिटेल में होगी, एक एक के बारे में मैं बताऊंगा किसने क्या किया था, कौन सा पद चलाया था, कितने समय तक शासनकाल रहा था। एक एक को मैं करवाऊंगा, मैं आऊँगा, फिर से आऊँगा, जरूर करवाऊंगा, ठीक है। अभी क्लास पूरी नहीं हुई है, अभी रुक जाइए, कहीं मत जाइए। चलिए आगे चलते हैं, आप चाहो तो इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। चलिए ना तो आगे चले नेक्स्ट, चलिए उसके बाद अगला जो अगला जो वंश आता है इसका नाम होता है खिलजी वंश। इसमें ज़्यादा शासक नहीं होते हैं, चार शासक होते हैं। शासनकाल आप देख ही सकते हैं कितने समय तक इनका शासनकाल चलता है, मात्र तीस वर्षों तक इनका शासनकाल चलता है। बारह सौ नब्बे से लेकर के तेरह सौ, ठीक है, तेरह सौ बीस एडी तक पहला जो शासक होता है इसका नाम होता है जलालुद्दीन खिलजी, ठीक है। पहला शासक इसमें होता है जलालुद्दीन खिलजी, ठीक है, जलालुद्दीन खिलजी, ठीक है। छियानवे तक शासक रहता है, ज़्यादा समय तक शासन नहीं रहता है। जलालुद्दीन खिलजी इसका शासनकाल होता है तीस वर्ष इनका शासनकाल होता है। जलालुद्दीन खिलजी का शासनकाल ज़्यादा समय तक नहीं होता है, बारह बारह सौ नब्बे से लेकर के बारह सौ छियानवे एडी तक इसका शासनकाल होता है। उसके बाद इसका भतीजा आता है, दामाद भी होता है, भतीजा भी होता है, इसका नाम होता है अलाउद्दीन खिलजी। बहुत महत्वपूर्ण पर्सनैलिटी होता है अलाउद्दीन, ठीक है, अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी होता है, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी अगला शासक आता है, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी शासक होता है, तो याद रखना अलाउद्दीन खिलजी। और इसके बाद दो शासक और आते हैं, बहुत छोटे छोटे शासक होते हैं, ज़्यादा महत्वपूर्ण पर्सनैलिटी होती है। एक का नाम होता है कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी। एक का नाम होता है नासिरुद्दीन <coughs> खुसरव शाह, ठीक है। एक का नाम होता है कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी, एक का नाम होता है नासिरुद्दीन खुसरव शाह। तो कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी। और उस अगला जो होता है चौथा नासिरुद्दीन खुसरव शाह, नासिरुद्दीन खुसरव शाह। तो खिलजी वंश के कुछ प्रमुख प्रमुख शासक आते हैं, ज़्यादा समय तक शासनकाल नहीं रहता, मात्र तीस वर्षों तक शासन रहता है, ठीक है। और आप ये जो पर्सनैलिटी आप देख रहे हैं, ये जो भाई साहब दिखाई दे रहे हैं, इन्हीं का नाम है अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ पचानवे से इनका शासनकाल चलता है, वैसे छियानवे से इनका शासनकाल चलता है, क्योंकि छियानवे तक ये अभियान करते हैं, देवगिरी अभियान करता है अलाउद्दीन खिलजी, और इसी डर की वजह से ये नहीं जाता है, क्योंकि देवगिरी पर आक्रमण करता है, दक्षिण भारत जाता है, दक्षिण भारत को जीतने वाला पहला शासक अलाउद्दीन खिलजी होता है। ये नीचे जाते हैं, दक्षिण भारत में जाते हैं, ठीक है, दक्षिण भारत में वहाँ पर आक्रमण करते हैं, और देवगिरी पर आक्रमण करने के बाद ये वापस लौटता है, देखता है कि कहता है कि मेरे आ, मैं अपने चाचा से बगैर पूछे मैं आक्रमण करने आया हूँ, सॉरी मेरे चाचा से बगैर पूछे मैं इधर अभियान करने के लिए आ गया हूँ, मेरे चाचा मुझे सजा देंगे। ये नाटक करता है उस चीज़ का, ये सिर्फ सिर्फ सत्ता हथियाना चाहता था, दिल्ली सल्तनत की सत्ता अपने हाथों में हाथों में लेना चाहता था, और और ये संपत्ति कमाना चाह रहा था, क्योंकि जब सैनिकों को संपत्ति दी जाए ताकि मैं अपने फेवर में उन्हें कर सकूँ दूसरे सैनिकों को। तो वही कारण हुआ था, नदी को एक नदी को पार करने के लिए बोलता अपने चाचा से, वो नदी पार की जाती है, चाचा से द्वारा नदी पार की जाती है, और उसके बाद क्या होता है, इसको मार दिया जाता है, ठीक है। छुरे के इसके द्वारा कहता है, इसका भाई होता है अलाउद्दीन खिलजी का, कहता है कि मेरा जो भाई है वो बहुत ज़्यादा डरा हुआ है, जब तक आप उसे माफ़ नहीं करोगे, गले लगा के माफ़ नहीं करोगे, तब तक ये नहीं आएगा, इसमें दिल्ली सल्तनत में प्रवेश नहीं करेगा, ठीक है। और ग्वालियर के समीप ही इसकी हत्या कर दी जाती है अलाउद्दीन जलालुद्दीन खिलजी की। उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी आता। अभी आगे चलेंगे, आपको कहीं जाना नहीं है, मेरे साथ ही जुड़े रहना है, आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मैं क्लियर कराऊंगा, आप टेंशन ना लें, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट, अगला तुग़लक़ वंश आता है, बहुत शासक आते हैं तुग़लक़ वंश में, ठीक है। ज़्यादा समय तक चलता है, चौरानवे वर्षों तक शासनकाल चलता है, आप देख सकते हैं चौरानवे वर्षों तक इसका शासनकाल चलता है, ठीक है। बहुत सारे शासक आते हैं, पहला तो आता है गयासुद्दीन तुगलक ही आता है, मोहम्मद बिन तुगलक आता है, फिरोज शाह तुगलक आता है, गयासुद्दीन तुगलक आता है, गयासुद्दीन तुगलक शाह द्वितीय आता है, अबू बकर आता है, नासिरुद्दीन मोहम्मद आता है, अलाउद्दीन सिकंदर शाह आता है, नासिरुद्दीन महसूद आता है, ठीक है। तो बहुत सारे शासक आते हैं इसमें। वहीं सैयद वंशों की बात करें तो खिज्र खां, मुबारक शाह, ठीक है, खिज्र खां, मुबारक शाह, मोहम्मद शाह, उसके बाद अलाउद्दीन हसन शाह, इसमें क्रम से शासक आते हैं। और उसके बाद अगला जो वंश आता है उसका नाम होता है, ठीक है, इनके बारे में कल लिखवा देंगे, शासकों के बारे में कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद लोदी वंश आता है, लोदी वंश में भी शासक कितने आते हैं, तीन शासक आते हैं, ज़्यादा समय तक इनका शासनकाल नहीं चलता है। आप देख सकते हैं चौदह सौ पचास से लेकर के पंद्रह सौ छब्बीस एडी तक इनका शासनकाल रहता है। तीन क्रम से शासक आते हैं, ठीक है, सिकंदर लोदी, ठीक है, दूसरा शासक होता है, पहला होता है बहलोल लोदी, ठीक है, बहलोल लोदी, उसके बाद सिकंदर लोदी 1504 में ये आगरा नगर की स्थापना करता है। उसके बाद अगला शासक आता है, उसका नाम होता है इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी इस वंश का अंतिम शासक होता है, ठीक है। और दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी ही होता है, ठीक है। इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी, ठीक है, इब्राहिम लोदी दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक होता है और ये पहला शासक होता है दिल्ली सल्तनत का जो युद्ध भूमि को प्राप्त होता है। चलिए फिर आऊँगा, जरूर आऊँगा, नेक्स्ट टॉपिक लेकर आऊँगा, ठीक है। जुड़े रहें हमारे साथ, तब तक के लिए जय हिंद।